इनकी छतें देखो ना, छतें कैसी हो रखी हैं। जो पुराने घर है वो काफ़ी अच्छी चाय बना रखी है ब्राउन मंडी ने। और एक यहाँ पे ये तिबरिया कमर कमर तक घुस जाएगी बर्फ़ में। यानी कि जो दाल का भूसा बचता है ना, छिलके बचते हैं, तो इस तरीके से बोलते हैं। तो अभी चाय पीते हैं। ऐसे ना आपको छोटे छोटे घर देखने को मिलेंगे जोगी मड़ी में। तो काफ़ी सारे टूटे हुए घर दिख रहे हैं दरअसल। जंगल से घूमने के बाद में आज आ चुके हैं फिर से बहेड़ा गांव में। यानी कि जो आपको सामने गांव दिखाई दे रहा है, काफ़ी बड़ा और काफ़ी प्यारा गांव है बयेड़ा गांव। तो आज इस गांव में जाने वाले हैं, आपको ये गांव दिखाने वाले हैं। इससे पहले जा रखे थे हम जंगल की साइड में एक गुफा दिखाने के लिए, वो आपने व्लॉग देख लिया होगा, ये दूसरा व्लॉग है। और आज के व्लॉग की शुरुआत फिर से हो रही है बीरोखाल ब्लॉक से, यानी कि जो एक गांव है यहाँ पे भैंसुड़ा और बयेड़ा भैंसुड़ा कहते हैं, एक साथ में बोलते हैं। तो आज ब्लॉग की शुरुआत यहीं पर हो रही है। और एक बार जाएंगे इस गांव में, लोगों से मिलाएंगे, साथ में यहाँ के जो घर बने हैं, घर दरअसल काफ़ी प्यारे बने। अगर यहाँ से मैं आपको थोड़ा बहुत दिखाऊं भी तो आपको बहुत ट्रेडिशनल हाउस मिलेंगे, बहुत पुराने पुराने। तो आज जो भी है मज़ेदार होने वाला आज का वीडियो। जब भी आप गांव के नज़दीक जाएंगे, जैसे जो रूरल एरियाज़ के गांव होते हैं, इवन पौड़ी की तरफ भी, भी हुआ करते थे पहले ऐसे, तो आपको इस तरीके से घास स्टोर करने का तरीका मिल जाएगा। हम लोग इसे दरअसल पलकुंड कहते हैं, आपके यहाँ पे क्या बोलते हैं?
खुम को यहाँ पे खुम बोलते हैं। और जैसे आजकल सर्दियों में बर्फ़ वगैरह पड़े तो ज़रूरी नहीं है कि जंगल जाना है घास काट के लाना है, यहाँ से निकालो और गाय भैंसों को खिला दो।
हाँ हाँ, तो यहाँ पर हो गया खुम्ब और अपने उस साइड में हो गया पलखुंड, और थोड़ा सा और आगे पार्ट में जाओगे तो वहाँ पे परसुंडा कहते हैं इसे। ये सर्दियों में घास को स्टोर करने के लिए बेस्ट तरीका है कि जैसे अगर सर्दियों में बर्फ़ बर्फ़ पड़ती है, ज़्यादा बारिश होती है इनकेस ठंड के माहौल में, तो उस टाइम पर लोग क्या करते हैं, इस तरीके से घास स्टोर कर दिया करते हैं, तो आराम से अपने गायों को आराम से पाल सके। तो जिन जगहों पर अच्छी खासी धूप पड़ती है उन जगहों पर आपको ये जो हिसला है, यानी कि हिसर हो रखे हैं, तो इन पर देखोगे तो यहाँ पे फूल और दाने आना शुरू हो गए। मतलब कि यहाँ पर जो हिसल का टाइम है ना, वो काफ़ी जल्दी आ जाता है। काफल और हिसल ऑलमोस्ट सेम टाइम पे पकते हैं दरअसल। और साथ में ये हो गया घिंगारू का पेड़, तो इस पे जो दाने होते हैं ना उनको भी खाते हैं, लाल कलर के, हाँ, तो घिंगारू कहते हैं इसे।
लाल लाल कलर के।
तो ये बनेगा शायद, मुझे लग रहा है जब हिसल हो जाएगा ना उसके बाद में ये वाला पकना शुरू हो जाएगा। तो ये पूरा का पूरा ये लगाओ कि जितनी बार नदी आती होगी ना, जितनी बार गधेरा आता होगा उतनी बार बह जाता होगा ये। मतलब यहाँ पर ये यहाँ तक बाइक लेके आओ और यहाँ से उठा के लेके जाओ, फिर दूसरी साइड रखो और फिर <laughs> उसके बाद आगे। वैसे हम बयेड़ा गांव की तरफ में बढ़ रहे हैं, वैसे यहाँ पर काफ़ी सारे छोटे छोटे गांव हैं, काफ़ी प्यारे। आजकल दरअसल सूखा सूखा सा दिख रहा है ना, तो इस वजह से वैसा नहीं दिख पा रहा है जैसा कि दिखना चाहिए। दरअसल एक बार हरियाली हो जाएगी, बारिश अच्छी खासी होना शुरू हो जाएगी ना, फिर हरियाली होगी, तो उसके बाद में तो मुझे लगता है यहाँ के नज़ारे कुछ अलग ही होंगे भाई। वाला गांव हो गया बुंगदार, छोटा बुंगदार, और ये ये वाला नारसिंह गांव, और वो वाला है छोटा बुंगदार।
छोटा बुंगदार, नारसिंह,
तो यहाँ पर ना ऑलमोस्ट खेती सही कर रखी है, मतलब यहाँ इस एरिया में ना इस वाले गांव ने भी अच्छी खासी कर रखी है।
बाकी उधर को देखोगे तो ऑलमोस्ट मतलब अबेंडेंट एरिया मतलब छोड़ी हुई खेती है। बाकी कोशिश करते हैं कहाँ तक जा पाते हैं। और ये गाँव भी देखो यार, गाँव कितना प्यारा जगह पे बसा है। जैसे अपना गाँव बसा ना, उसी तरीके से बसा पूरा चोटी में।
यहाँ पे पलायन ज़्यादा है इस गाँव में और इस वजह से यहाँ की जो खेतियाँ वगैरह है आप देख रहे होंगे बंजर दिखाई दे रही है।
अच्छा। हाँ हाँ। बंजर दिखाई दे रही है हाँ इस गाँव में।
ज़्यादा है वहाँ पे लोग बहुत कम है दिखेंगे भी नहीं है। इस टाइम पे हम चले गए ना वहाँ पे बूढ़े लोग एक दो ही दिखेंगे उसके बाद नहीं दिखेंगे कोई भी।
हाँ हाँ। अच्छा तो बेड़ा गाँव में पहुँच गए भाई और यहाँ से गाँव शुरू हो जाता है। जो यहाँ के घर बने ना, जैसे कि वो घर है। तो इस घर को देखो कितना प्यारा बना है। पूरे पत्थरों पर नक्काशियाँ कर रखी है यहाँ पे। तो अभी हम गाँव में जा रहे हैं धीरे धीरे ऊपर सरसों के लिए है खेतों में। दरअसल हम थोड़ा दूसरे रास्ते से आए, वहाँ से एक रास्ता भी चलता है, लेकिन यहाँ से आए थे।
चल ठीक है फिर हम जाना
थोड़ा भूख सी लग रही थी तो हमने सोचा कुछ खा के चलते हैं।
हम जाना चाहिए।
यहाँ पर घरों के सामने बहुत टाइम बाद देख रहा हूँ चुपलकानी अपने उस साइड में तो दिखती भी नहीं अब। बेड़ा गाँव और साथ में यहाँ के पुराने घर और ऊपर में पूरा का पूरा गाँव दिखाई दे रहा है।
गाँव में
दरअसल पूरा नहीं दिखाई दे रहा, थोड़ा बहुत दिखाई दे रहा है।
घर की छत तो यहाँ से बहुत ही प्यारा दिखाई दे रहा है और आजकल ये
कुछ उस साइड में हो गया और कुछ ऊपर में शायद में भी। और साथ में ये वाला घर देखो, घर कितना खूबसूरत है। तो अभी चलते हैं वहाँ पे, वहाँ उस घर को दिखाते हैं।
कितना प्यारा
तो यहाँ पर भैजी और के घर पे आया था, दरअसल छत से दिखा था, इन्हीं की छत से पूरा गाँव दिखा रहा था अभी तक। तो भैजी और को डाउट था कि कहीं तो देखा है मैंने, लेकिन ध्यान नहीं आ रहा था। अब जाके मतलब बोला भेजना कि यूट्यूब पे देखा बोला कहीं पे। तो अच्छा रहा, काफ़ी बढ़िया। साथ में यहाँ पर इनका घर। आप गाँव में वन का था फैमिली सी पूरी?
कितना याद नहीं है कितना आया
छत्तीस पलायन हो रखा मतलब गाँव में।
नहीं है मतलब पच्चीस तीस तो है तीस पैंतीस तो है ही।
और पूरा अगर टोटल अगर कैलकुलेट करें तो?
तब साठ साठ से।
मतलब फिफ्टी परसेंट पलायन लेके चलो, है? तो मतलब पलायन काफ़ी हो रखा है इस गाँव में भी। तो अभी थोड़ी देर पहले दरअसल मैंने रिकॉर्ड किया तो रिकॉर्ड बटन दबा नहीं दरअसल, और बहुत प्यारा फ्रेम था। लेकिन और रह गया। तो अभी हम आए हैं थोड़ा सा आगे बहड़ा गाँव में, और वो वाला घर है ना भाई, वो वाला पत्थरों का जो घर बना है, बहुत प्यारा बना है। तो यहाँ पर जो घर बना ना, इस वाले घर को भी दिखाया था मैंने ऊपर से, लेकिन भाई जो भी है बहुत खूबसूरत बना है घर।
ये जान का पर
आप भट कुटना चाहे?
ना ना बाढ़ना बुक।
तो अच्छा
यो भैंसा को बुक बांधू
ये कुत्ता घर घर का ना कटत नहीं जाए?
तो थोड़ा अभी अभी थोड़ा सा नीचे साइड में आए हैं और यहाँ से
अच्छा तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर पूरा का पूरा ना, यानी कि जो दाल का भूसा बचता है ना, छिलके बचते हैं, तो उसको गाय के लिए संभाल के रखते हैं। गाय के लिए कर रहे हैं?
आ का इखणी आ।
अच्छा तो जो भी है बढ़िया, मतलब इसको कूटा जा रहा है बारीक तरीके से, और फिर इसको उबाल के खिलाते होंगे आप लोग ना, कि गाय को उबाल के खिलाना, मतलब ठंडियों में घास की दिक्कत होती है तो इसलिए स्टोर करके रखते हैं ऐसे। तो ये पूरा का पूरा ऐसे इस तरीके से बारीक करके फिर उबाल के फिर गाय को खिलाएंगे। आपका घर बहुत प्यारो चापक है। तो ये पूरा का पूरा मतलब पत्थरों का बना है और बहुत प्यारा दिखाई दे रहा है भाई। इसकी छत देखो ऊपर, छत पे बीच बीच में ना सीमेंट लगा रखे जिससे कि कोई मतलब अगर अगर ना छाण छाण कदा सालों में छाण दे ये कि कदा सालों में छान दे ये कि
ये था पंद्रह बीस साल बाद।
पंद्रह बीस साल बाद मतलब लकड़ी चेंज करते होगे ना इसकी? लकड़ी और मिट्टी।
हाँ।
तो इन घरों में ये चीज़ है मतलब मेंटेनेंस करना पड़ता है पंद्रह बीस सालों में तब टिके रहते हैं अदरवाइज़ घर मतलब ख़राब हो जाते हैं। पर जो भी ये बढ़िया बना रखा आपने घर।
क्या गाँव से तुम?
मैं मैं जब पाबो साइड है।
हाँ। अच्छा।
हाँ। साथ में कुछ घर यहाँ से भाई टूटे हैं, टूटे पड़े हैं काफ़ी सारे घर। घर उन्हीं के टूटे होंगे जो छोड़ के चले गए होंगे, है ना?
हम्म।
तो जैसे वो सामने वाला घर टूटा पड़ा एक, ये है, उसके सामने वाला भी थोड़ा सा खंडर सा हो रहा है। और कुछ बाकी इस एरिया में शायद छानियाँ हैं काफ़ी सारी ना?
हाँ।
हाँ तो छानियाँ मतलब गौशालाएँ होगी। तो अभी ऐसा करते हैं, ऊपर में चलते हैं, गाँव दिखाते हुए निकलते हैं। ऐसे ना आपको छोटे छोटे घर देखने को मिलेंगे, लेकिन भाई बहुत खूबसूरत बना रखे हैं। जैसे इन पे पत्थरों से नक्काशियाँ हो रखी ना, ऊपर देखो इनके ऊपर में कैसे हो रखे हैं पत्थर। पत्थरों के बिम हैं, पत्थरों की सिलियाँ हैं, और इसका आगे जो फ्रंट है, फ्रंट देखो कितना प्यारा है। ऐसे तो यहाँ पे बहुत सारे हैं ना घर, लेकिन मिस्त्री यहाँ के लोकल ही होते होंगे फिर तो।
हाँ। हाँ लोकल ही है।
मतलब लोकल यहाँ पे मतलब पत्थरों का काम अच्छा खासा होता है अभी भी।
हाँ कर जानते हैं जो मिस्त्री लोग हैं वो करते ही रहते हैं।
हाँ।
वो मिस्त्री हर कोई नहीं होता वो गिने चुने ही होते हैं इस एरिया में।
हाँ।
तो उनका हाथ बैठ चुका है एकदम परफेक्ट तरीके से।
हाँ। और ये हर जगह पे आपको इसी तरीके से घास स्टोर करी हुई मिल जाएगी। गाँव है यार, गाँव में गाँव वाला फील होना चाहिए, नहीं तो फ़र्क क्या रह गया फिर। काफ़ी सारे टूटे हुए घर दिख रहे हैं दरअसल, और इसके अंदर में तो पेड़ भी उग चुका है, इसका मतलब बहुत पुराना घर रहा होगा ये ना। और कुछ घर नीचे में, कुछ घर वहाँ भी वैसे ही हो रखे हैं मतलब। तो अपने लिए तो भाई नया गाँव है, और भाई लेके चल रहे हैं एक और घर पे। तो घर भी काफ़ी खूबसूरत सा बना रखा है। नमस्ते नमस्ते। बोडी बोला, बोडी बोडा। तो घर देखो भाई, घर कितना खूबसूरत है ना, डिज़ाइन भी बना रखा अच्छा खासा। साथ में बोडी यहाँ पे आराम से बर्तन धो रही है, खाना पीना खा के है। हो गया खाना पीना आप लोगों का? साथ में सरसों देखो, आपके यहाँ पे खेती अभी है मतलब थोड़ी बहुत। ये अपनी चाय आ गई है भाई, तो यहाँ पे आते ताऊ जी और घर पे बोला चाय पी के जाओ, तो चाय पी के चलते हैं यहाँ से।
हाँ एक घंटा लगाना
तो ताई जी और के घर पे चाय पीने के बाद में बढ़ते हैं गाँव की तरफ। थोड़ा आपको गाँव दिखाते हुए चलते हैं। गाँव दरअसल काफ़ी बड़ा है, काफ़ी फैला हुआ है, और जैसा मैंने स्टार्टिंग में भी बताया था कि यहाँ पर कुछ पुराने घर है, ट्रेडिशनल घर है, उनको भी दिखाते हुए निकलेंगे फिर। ठीक है ताऊ जी, चलते हैं फिर। अच्छा नमस्ते। गांव में जैसे आगे बढ़ते हैं तो आपको अलग-अलग यूनिक सी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। जैसे यहाँ पे बद्री विशाल जी का मंदिर है और साथ में ये किसी की तिबरी। तो जो तिबरियाँ हुआ करती थी वो हमारे यहाँ की गढ़वाल की पहचान हुआ करती थी, गढ़वाल की नहीं बल्कि उत्तराखंड की। तो आप अगर गौर से देखेंगे तो आपको पूरी तिबरी मिल जाएगी और काफ़ी बड़ी तिबरी बनी है। साथ में काफ़ी सारे जो पुराने घर हैं वो टूट भी चुके हैं ना बारिश की वजह से, मेंटेनेंस ना होने की वजह से। एक और ताऊ जी मिले हैं। और हो गया आपका खाना पीना?
हाँ।
बढ़िया। तो ये किस तिवरी कम से कम कितनी साल पुरानी होगी?
अरे इसको तो किसी को पता ही नहीं कब की है।
मतलब आप जब से बचपन में तब से देखते आ रहे हैं।
हमने हमने पूछा उनने कहा हमें पता नहीं कब की है।
मतलब आपकी एज कितनी होगी लगभग?
मेरी इधर इकहत्तर साल की।
इकहत्तर। तो मतलब ताऊ जी इकहत्तर साल के हो गए।
सेवेंटी वन।
ताऊ जी नहीं, दादाजी हो गए मतलब। तो दादाजी इकहत्तर साल के हैं, उनके बोला जो बुज़ुर्ग रहे हैं वो भी कहते हैं कि पता नहीं कब की है बोला तिबरी। तो जस्ट थिंक अबाउट दैट कि कितनी पुरानी है भाई। और उस टाइम की चिनाइयाँ देखो ना, कितने छोटे छोटे पत्थर यूज़ हो रखे हैं इनमें। बिल्कुल छोटे छोटे पत्थर।
हम्म। ये टेक्निक थी उनके पास पुराने जमाने जो कलाकार थे मिस्त्री थे वो छोटे छोटे पत्थरों में मकान बना देते थे और हैवी हैवी बड़े बड़े पत्थर भी लगाते थे जिनके जिनको उठाना आज के टाइम पे मुश्किल है।
हाँ। हाँ। हाँ।
हम लोग नहीं उठा पाएँगे।
मुश्किल है, काफ़ी मुश्किल है।
अब जैसे ये वाला पत्थर देखो कितना लंबा है।
कितना बड़ा है? शायद दो मीटर से भी बड़ा है।
ये होगा चार फुट या पाँच फुट।
सिंगल पत्थर पाँच फुट से बड़ा ही है।
हाँ यार पाँच फुट से बड़ा है भाई ये।
पाँच फुट से बड़ा है। तो सिंगल पत्थर है भाई इस पे।
हाँ।
तो बढ़िया, ठीक है ठीक है दादाजी, चलते हैं। अच्छा जी। तो अभी और साथ में जैसे आगे आगे बढ़ेंगे ना, आपको ये पत्थर जैसे अगर आप देखोगे गौर से तो इन पे छीने से ना काट रखे हैं दरअसल। और अगर मैं आपको इस कोने से बताऊँ तो आपको बिल्कुल दूसरा कोना दिखाई देगा, बिल्कुल ऐसे सीधे हैं बिल्कुल।
दादी भैया कहाँ पे
और भाई, एक और घर। अरे भाई गजब।
ऊपर ऊपर भी है ज़बरदस्त वाला मकान ना।
कुत्ते तो नहीं आएँगे?
फ़िलहाल तो मुझे मुश्किल ही लग रहा है। दादी काटन तो नहीं चलो अच्छा।
तुम जाओ फिर।
ना ना ऊपर चल रहे ऊपर है।
दादी भी कह रही है भाई कि वो मुझे पहचानने में आ रही हो भला मैं। <laughs> तो लगभग हर किसी को लग रहा है गाँव में कि कहीं ना कहीं मुझे देखा है। <laughs> अच्छा तो बढ़िया बढ़िया। दादी का घर भी बहुत प्यारा है भाई।
यहाँ पे ये दिखता है रिचुअल इसमें काफ़ी सारी
हम्म, बस दादी अभी चाय पिया तो यहाँ पर ये देखो ये वाला घर भी कितना प्यारा बना भाई।
इसने मुझे ना ऐसे मारा है। काटा नहीं मारा।
बहुत प्यारा। नीचे से देखो कैसा बना रखा है। ताल के चाहिए बढ़िया।
यहाँ से कमरा है यहाँ सेपरेट।
अच्छा ये सेपरेट कमरे हैं।
हम्म।
उसके साथ डर लग रहा है यार घर घर किया उसने दो तीन बार। अच्छा और ये भी पूरा ऊपर लकड़ी यूज़ कर रखी है दरअसल इसमें पत्थर नहीं है, पूरी की पूरी लकड़ी यूज़ हो रखी है।
कमरा
बहुत खूबसूरत। और इस पर यहाँ पे लिखा भी है, यहाँ पर ना पूरा लिखा भी है, श्री शंकर निवास।
हम्म।
यहाँ पर उस पर लिखा भी है तख्ती पे।
हाँ नमस्ते भाई जी।
जैसे जैसे गाँव में बढ़ रहे हैं ना, बहुत प्यारे घर, तिबरियाँ देखने को मिल रही है। लोग भी मिल रहे हैं जो कि मुझे कह रहे हैं कि हमने तुम्हें कहीं देखा है, लेकिन याद नहीं आ रहा है। तो इस तरीके से चलो होता है कि एक शकल के कई सारे लोग हो जाते हैं भाई। थोड़े बहुत शकल मैच होती है मतलब चल। बाकी अब धीरे धीरे इस गाँव से ऊपर निकलना शुरू कर रहे हैं। भाई के घर पे जाएँगे, यानी कि भैंसोड़ा गाँव में। और फिर उसके बाद में देखते हैं आगे कहाँ प्लान करते हैं।
तो भैजी दरअसल मुझे कल ना बैजरो में मिले थे, बैजरो से पीछे।
नहीं चम्मच
और छोटे छोटे कुत्ते के बच्चे रखे बेड़ा गाँव से ऊपर को जा रहे हैं अभी भैंसोड़ा गाँव की तरफ़ में। और यहाँ पर इनकी खेती देखने के बाद में भाई अपने दिन पुराने ताज़ा हो गए। यानी कि जैसे हम पहले बचपन में अपने खेतों में गोबर फेंका करते थे, बिल्कुल गोबर मतलब इकट्ठा कर रखा होता था खेतों में। यानी कि जैसे अब बारिश होगी ना, बारिश से पहले इसको फैलाना शुरू करेंगे। तो देखो पूरे खेतों में अगर देखोगे ना तो आपको ऐसा लग रहा है जैसे बिंदियाँ लग, लगा रखी होगी। अलग अलग जगह पर मतलब पेंट सा, काला सा पेंट लगा रखा है, लेकिन ऐसा है नहीं। ये पूरा का पूरा गोबर इकट्ठा कर रखा है खेतों में। तो ये देखो पलखुंड पलखुंड के साथ में पटाले वाले घर और साथ में नीचे पूरा बेड़ा गाँव। दरअसल कुछ घर इस साइड में है और कुछ घर उस साइड में है, जो कि पूरा एक ही फ्रेम में नहीं दिखाई दे रहा है। इसके लिए तो मुझे लगता है शायद ड्रोन चाहिए फिर एक ही शूट में अगर निकालने तो। बाकी जो भी है भाई, बहुत ही प्यारा गाँव है। और इनकी छतें देखो ना, छतें कैसी हो रखी हैं। स्टार्टिंग में मैंने दरअसल यहाँ से इस वाले घर से दिखाया था। ये जो आपको ये घर दिखाई दे रहा है ना, जिसमें पर्दा लगा है तो यहाँ से ऊपर को गाँव दिखाया था थोड़ा सा। गाँव से थोड़ा सा ऊपर आए हैं ना, यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज़ दिखी है। इसको बोला जाता है जोल। हमारे वहाँ पे तो हल से ही जोल लगाते हैं ना, लेकिन यहाँ पे हल अलग और जोल लगाने का तरीका अलग। तो इसको नीचे बिछाया, इसमें आदमी खड़ा होता होगा, है?
हाँ।
और ये आगे बैल के उस पर जीव पर बांधते होंगे।
हाँ।
जीव बोलते हैं तुम लोग भी, जो कंधे में रखते हैं।
हाँ उस पर मतलब जुआ जुआ।
हाँ जुआ।
हाँ उसमें जैसे हल लगता ही है सेम प्रोसेसिंग है।
हाँ
पर बस इसमें खड़ा होना पड़ता है।
हाँ।
पर जो बच्चे होते हो तो उनको तो मज़े आता है बैलों बैलों में।
मज़ा आता है उसमें भाई, मैंने भी किया है। मैंने तो पता क्या किया था एक बार।
हाँ।
एक बार नहीं, कई बार जैसे हम हल लगाने जाते थे ना तो हल लगाने के बाद डाले फोड़ दिए, उसके बाद में जोल लगाना है।
हम्म। हम्म हम्म।
जैसे जोल लगाया और उसके बाद भगाना है बैलों को।
हाँ मज़े आते हैं।
घोड़े की तरह भाई मज़ा आता था जो भी है। किसी टाइम पर क्या होता था, जैसे झटका लगा तो खट तो तुम्हारा पाँव आगे चले गया तो जोल यहाँ फंस जाता था तो घसीटते हुए लेके चले जाता था काफ़ी दूर तक।
हाँ। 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 हाँ ये हुआ हुआ है कई बार हमारे साथ भी।
मतलब गाँव की लाइफ पूरी एंजॉय कर रखी है भाई। बड़ा गाँव से घूमने के बाद में अब पहुँच चुके हैं भैंसोड़ा गाँव में, यानी कि जहाँ पर रुके हैं, और जो भी है फीलिंग अमेजिंग है। आज के दिन पर दरअसल दो जगह पे गया, एक तो वो नीचे वाली जगह जो गुफा दिखाई थी, और दूसरा हो गया बैड़ा गाँव। और इस गाँव को भी दिखाएँगे, अच्छे से दिखाएँगे, लेकिन अभी थोड़ा सा हाथ मुँह धोते हैं और उसके बाद में खाना खुना खाते हैं। और ये है भाई पूरा मड हाउस, कितना प्यारा है ना। देखो चारपाई देखो, साथ में जिस तरीके से बना है ट्रेडिशनल जो होम हुआ करते थे, यानी कि घर हुआ करते थे, बिल्कुल प्रॉपर। और रात के टाइम पे हमने यहाँ पे आग सेकने के लिए आग जला रखी थी। हम दरअसल क्या करते थे कि जो घर बना है ना, तो बीच में जो बीच में सर्कल करके वहाँ पर आग जलाया करते थे। तो उससे क्या होता था, पूरे घर में मतलब जो गर्मी है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाती थी। तो वैसे ही ये भी है यहाँ पे चूल्हा किनारे पे, लेकिन हमारे गांव में क्या हुआ करता था कि हमारे चूल्हे जो हुआ करते बीच में हुआ करते थे, बस इतना ही फ़र्क है। लेकिन अभी के टाइम पे थोड़ा लोग शिफ्ट होना शुरू हो गए, मतलब साइड में बनाते। आज जितना भी गांव में घूमे हैं वो काफ़ी मज़ेदार रहा।
काफ़ी मज़ेदार। अब हाथ मुँह धोते हैं और खाना खाते हैं फिर। तो दिन का खाना पीना खाने के बाद में थोड़ा सा रेस्ट किया और अभी बारी है चाय की। तो बोडी ने यहाँ पे चाय बना दी है। बोडी का मतलब हमारे यहाँ पे होता ताई तो हम अपने पहाड़ों में बोडी बोलते हैं। बोडी बोलते ना
हाँ भोट भी
हाँ।
हाँ तो हाँ
कोई ताई भी।
ताई ताऊ बूढ़ी बाड़ा बोलते हैं उनको।
ताई, ताऊ और बोडी, बड़ा। <laughs> तो इस तरीके से बोलते हैं।
हम्म।
तो दोस्तों भाई चाय पानी पीने के बाद में अब पहुँच चुके हैं ऊपर जोगी मड़ी में। तो जोगी मड़ी की मार्केट, जो कि मैंने आते वक्त आपको स्टार्टिंग में दिखाया था ना, बहुत प्यारी लोकेशन है भाई, बहुत प्यारी। तो यहाँ पर एक घर देखो, घर कितना प्यारा बन रहा है ना, ये वाला नहीं, ये वाले की बात कर रहा हूँ मैं। तो इस पर चिनाई देखो, चिनाई कितनी बहुत ही खूबसूरत हो रही है। मतलब पत्थरों के घर ना इतने प्यारे बनाए यहाँ पे। और लोकेशन भी देखो भाई, एक नंबर। कुछ लोगों के घर वहाँ पर रहे होंगे नीचे में तो नीचे भी घर बना रखे हैं। शायद अब लोग रहते नहीं होंगे क्योंकि ये वाला घर तो टूट चुका है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि लोगों ने यहाँ ऊपर में घर बना दिए कल दरअसल बारिश भी बता रखी है तो बादल लगना शुरू हो गया इस एरिया में। तो अगर मेरे पीछे देखोगे भी तो पूरे के पूरे बादल दिखाई देंगे आपको। और कल नाइट से दरअसल ऐसा हो रखा है ना, आज के दिन पर ना ज़्यादा खास धूप भी नहीं थी। तो थोड़ा बहुत है मतलब बारिश होने के चांसेस है। और एक बार बारिश हो जाए तो फिर उसके बाद मुझे लगता है भाई ये जो धुंध धुंध है ना, जितनी भी दिखाई दे रही है, सब खत्म हो जाएगी। फिर उसके बाद तो नज़ारों का मतलब भरमार है यहाँ पे। मतलब व्यू तो खतरनाक ही बनेगा। तो जोगीमढ़ी की मार्केट में घूम ही रहता तो यहाँ पर एक छोटी चाय बना रही है। भाई जो भी है, अदरक, इलायची से लेके जो भी है, जितना है, तेज करना, ठीक है?
साली बोलो छठ
वो हंस इसलिए दिए वो कहीं इन्होंने ये नहीं बोला कि छुटकी।
है ना? नहीं, छुटकी ठीक है, छोटो तो नहीं बोला कम से कम।
अरे यार एक बात बता अंकिता
तो अभी
अबे वो तो पता नहीं ना।
तेरी हर कोई बेइज्जती क्यों करके जाता है?
हम्म, नहीं उसने एक चीज़ तो बोला है बोला पैसे मत देना बोला ऐसे ही
कुत्ता देख।
हाँ सुन ले।
चाय पी के जाना ठीक है? और थोड़ी देर में फिर आपको मार्केट दिखाना शुरू करेंगे। आज लग रहा है कि मतलब बारिश होगी अच्छी खासी ना।
PahadiPahadi कुछ
तो अगर थोड़ा सा और ज़्यादा ठंड पड़ी बारिश हुई तो मुझे लगता है यहाँ पे बर्फ़ पड़ने के चांसेस भी हैं।
खत्म।
बर्फ़ पड़ेगा ना यहाँ पे फिर?
हाँ पढ़ सकता है।
है?
हम्म, पड़ेगी पड़ेगी पड़ेगी।
पड़ेगा? हाँ
बहुत ज़्यादा।
यहाँ पे पड़ती है बर्फ़ क्योंकि ये हाईएस्ट पे है ना ऊँची है।
तो बर्फ़ पड़नी चाहिए। हाँ तो कितना फुट तक पड़ती है बर्फ़?
ज़्यादा नहीं आधा फुट।
आधा फुट।
हम्म
हाँ तो तो आई है बॉर्डर से लेके ना।
ठीक है।
आधा एक फुट बहुत है।
हम्म, वो तो हमारे हिसाब से सही है ना उसके हिसाब से थोड़ी ना है। वो तो कमर कमर तक घुस जाएगी बर्फ़ में।
ले फिर फिर बेइज्जती मार दी ले बड़ी वाली बहन खुश हो रही है।
नहीं
इतनी तो आएगी इससे ज़्यादा यहाँ थोड़ी पहुंचेगी यार तुम भी बात ऐसी कर रहे हो।
अरे यार तुम खुद दो फुट के हो यार तुम कैसी बात कर दी।
हाँ ले ये जा इंच टेप लेके आ।
चार फुट की तो मैं पहले से ही हूँ यार।
तो थोड़ी देर तक भाई चाय पी है चाय की चुस्कियाँ ली हैं तो काफ़ी अच्छी चाय बना रखी है ब्राउन मुंडी ने। <laughs> तो जो भी है बढ़िया भाई। तो यहाँ पे आके आप चाय पी सकते हैं स्पेशल इसी के हाथ का चाय पीना यहाँ पे तो काफ़ी
हाँ।
यहाँ पे अलग मस्ती है।
अच्छी चाय बनाती है। और कोई अगर आपको
और बाई चांस बाई चांस घर वाले बनाए तो साफ़ मना कर देना क्योंकि जो चाहिए बनाती है ये इलायची अदरक अदरक एक्स्ट्रा ही डालती है उसमें।
एक्स्ट्रा देती है ना उसमें हाँ।
हाँ।
सनी इधर बोल ठीक
ठीक है। अच्छा चाय अच्छी बना रखी है भाई। थोड़ा और अदरक तेज हो जाता ज़्यादा अच्छा होता है।
बोलो कल ही बोलो।
नहीं सही है। तो चाय पीते हैं।
मैं जितना था उतना डाल दिया यार अब कितना डालूं?
भाई मतलब हम लोग दरअसल यहाँ पे आए इसने खट से अदरक पकड़ा वहाँ पे रख दिया। मुझे लगा सच में चाय पिलाने वाली है। जब इसने ये तरीके से बोला ना।
अच्छा इसने ऐसे किया अदरक और ऐसे किया और ऐसे कर दिया जी। नहीं है यार अब
ये मेरा फ़ोन लगे से चार्जर।
जोगीमढ़ी की मार्केट घूम ही रहे हैं शाम के टाइम पे ठंड काफ़ी ज़्यादा हो गई है यानी कि शायद ना कहीं पर बारिश हो रही है। और सामने देखो बादल कितने प्यारे दिखाई दे रहे हैं। बहुत ऊंचाई में है जो काले बादल है वो ऐसे लग रहे हैं जैसे पहाड़ी हो लेकिन पहाड़ी नहीं है भाई पूरे के पूरे बादल लगे और अब ऐसा करते हैं कि यहाँ से अब घर निकलना शुरू करते हैं। साथ में इस वीडियो को भी यहीं पर एंड करते हैं। तो भाई के चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा भाई कुछ बोलोगे?
ना बस अब ना।
ना बस। <laughs> तो इनके चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहाँ पर टैग किया होगा तो वहाँ पे जाके आप इनके चैनल पर विजिट कर सकते हैं। और साथ में अभी ऐसा करते हैं कि इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। उम्मीद है कि आप सभी ने वीडियो एंजॉय किया होगा। यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं तो फेसबुक पेज पे आप विजिट कर सकते हैं ohopahadi नाम से है। एंड फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप यूट्यूब पे विजिट करते हैं सेम नाम से। तो मिलते हैं दोस्तों कल के ब्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।